Hello everyone, welcome to ASPOINT_PCS, myself Chandan Prasad. आज के इस सेशन में टू द पॉइंट के अंतर्गत हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं झारखंड सामान्य अध्ययन में झारखंड करंट अफेयर्स के टॉपिक को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में इससे प्रश्न आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। हाल ही में केंद्रीय शहरी मंत्रालय के द्वारा स्वच्छता रैंकिंग 2020 जारी किया गया है दूसरी और पहली तिमाही के लिए। तो उसी में जो झारखंड के भी शहर हैं उनको एक विशेष स्थान मिला है। जैसे कि अगर हम बात करें एक लाख से दस लाख के शहर में जमशेदपुर को पहला पोजीशन मिला हुआ है, जबकि आपका दस लाख से ज़्यादा जनसंख्या वाले शहर में आपका रांची को पैंतीसवां स्थान मिला हुआ है। तो और भी क्या रैंकिंग मिला हुआ है ओवरऑल जितने भी भारत के शहर हैं और झारखंड के शहर को ओवरऑल क्या रैंकिंग मिला हुआ है, उस पर हम लोग चलिए यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रैंकिंग खासकर और किस पैमाने पर दिया जा रहा है उन सारे चीज़ों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, जिससे कि आने वाले जितने भी आपके न्यू वीडियोज़ हैं, अपडेट है, आपको मिले, और साथ ही इसे शेयर कीजिए जिससे कि हर किसी को इसका बेनिफिट मिल सके। अगर हम बात करें स्वच्छता सर्वेक्षण 2020, जो कि आपका केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रालय के द्वारा Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा 31 दिसंबर 2019 को जारी किया गया था स्वच्छता सर्वेक्षण 2020, जिसमें कि आपका पहली और दूसरी, ये दोनों वर्ड याद रखिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज करते हैं। ये पहली और दूसरी तिमाही दोनों के लिए परिणाम एक साथ घोषणा किया गया है, दोनों का रैंकिंग अलग-अलग है। हमें जो ज़्यादा ध्यान रखना है दूसरी तिमाही पर ध्यान रखना है। अब इसके आगे भी क्या रैंकिंग जारी होगा? बिल्कुल होगा, ये फाइनल रैंकिंग जारी होगा जिसका कार्य 4 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। 4 जनवरी से इसका फाइनल रैंकिंग का सर्वेक्षण स्टार्ट हो रहा है, जो कि मार्च के लास्ट तक वो रैंकिंग, फाइनल रैंकिंग आ जाएगा। अभी पहली और दूसरी तिमाही में क्या शहर को रैंकिंग मिला हुआ है उस पर हम लोग गौर करेंगे। एक खास बात इस रैंकिंग में देखने को मिला है, इसमें जो रैंकिंग जारी किया गया है आबादी के आधार पर जारी किया गया है। जैसे कि 10 लाख से एवं के जनसंख्या वाले जितने भी शहर हैं उनका रैंकिंग अलग है। फिर आपका 1 से 10 लाख के जनसंख्या वाले शहर है उनका रैंकिंग अलग है। फिर आपका 1 लाख से नीचे वाले के शहर के लिए भी रैंकिंग अलग-अलग किया गया है आबादी के आधार पर। तो इसीलिए आपको ध्यान भी रखना है कि ओवरऑल रैंकिंग ये नहीं है, आबादी के आधार पर ये रैंकिंग जारी किया गया है। अगर मान लीजिए हम रांची का बात करते हैं तो रांची जो आता है 10 लाख से ज़्यादा वाले जनसंख्या वाले शहर में आता है, तो उसका रैंकिंग अलग होगा, जमशेदपुर का अलग होगा। तो उसी बेसिस पर हम लोग यहाँ पर सब चीज़ को डिस्कस करेंगे।
जो स्वच्छता रैंकिंग जारी किया गया है, पहली बार लीग प्रारूप में आयोजित की जा रही है। गौरतलब है कि रैंकिंग को तीन तिमाहियों, अप्रैल से जून, जुलाई से सितंबर और अक्टूबर से दिसंबर 2019 एवं शहर की जनसंख्या के आधार पर, जो शहर की जनसंख्या है उसके आधार पर अलग-अलग श्रेणियों में विभाजित किया गया है। अभी जो हम लोग यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं, अप्रैल से जून पहली तिमाही माना गया है, जुलाई से सितंबर दूसरी तिमाही और तीसरी तिमाही अभी आपका अक्टूबर से दिसंबर जो मार्च के अंत तक आएगा। अभी जो अप्रैल से जून और जुलाई से सितंबर पहली और दूसरी तिमाही का रैंकिंग है। अब बात करते हैं जो रैंकिंग जारी किया गया है उसमें शहर को किस तरह से रैंकिंग किया गया है। अगर हम बात करें इंदौर का, तो इंदौर को पहला पोजीशन मिला हुआ है और ये फर्स्ट पोजीशन आबादी के आधार पर जैसा कि हमने बताया तो 10 लाख से ज्यादा जनसंख्या वाले में इंदौर शामिल होता है और उन शहरों में इंदौर को पहला स्थान मिला हुआ है। क्लियर है इसमें। और बात करें जमशेदपुर का, तो जमशेदपुर को पहला पोजीशन मिला हुआ है, इसमें इसको भी पहला पोजीशन ही मिला हुआ है, लेकिन एक से 10 लाख के जनसंख्या वाले शहर के पहला स्थान जमशेदपुर को मिला हुआ है। मतलब झारखंड से आपका जमशेदपुर हो गया और मध्य प्रदेश से आपका इंदौर हो गया, जिसे पहला पोजीशन मिला हुआ है। एक इसमें ज्यादा बात करने की जरूरत है कोलकाता शहर का। कोलकाता शहर आपका इसमें शामिल नहीं हुआ था, वो भी 10 लाख से ज्यादा जनसंख्या वाले शहर में आता है, लेकिन वो शामिल इसमें नहीं हुआ था, तो उसे उनचास बड़े शहरों में सबसे नीचे रखा गया है। आगे आने वाले तीसरी तिमाही जो जारी किया जाएगा उसमें उम्मीद है कि वो भाग लेगा। अगर हम बात करें 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहर में, तो इंदौर को पहला पोजीशन मिला हुआ है। पहला और दूसरा तिमाही दोनों के लिए इंदौर को पहला पोजीशन मिला हुआ था। 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में इंदौर पिछली स्वच्छता सर्वेक्षण की तरह वर्ष 2019 की पहली दो तिमाहियों के लिए स्वच्छता सर्वेक्षण में भी प्रथम स्थान मिला हुआ है, मतलब दोनों तिमाही के लिए। अब बात करते हैं कि दूसरा और तीसरा रैंकिंग किसे मिला हुआ है। 10 लाख से ज्यादा जनसंख्या वाले शहर का हम बात करते हैं। पहली तिमाही में भोपाल और दूसरी तिमाही में राजकोट को दूसरा स्थान मिला हुआ है। पहली तिमाही में जो रैंकिंग मिला हुआ था सेकेंड पोजीशन, ये फर्स्ट रैंकिंग तो इंदौर को मिला पहली तिमाही में भी और दूसरी तिमाही में भी। अब बात करते हैं कि जो सेकेंड रैंकिंग मिला हुआ है वो किसे मिला हुआ है। तो अगर पहली तिमाही का अगर हम बात करें तो ये जो रैंकिंग मिला हुआ था सेकेंड पोजीशन वो भोपाल का मिला हुआ था, जबकि आपका दूसरी तिमाही में जो मिला हुआ है वो राजकोट को मिला हुआ है दूसरा पोजीशन। अगर हम तीस थर्ड पोजीशन का बात करें, थर्ड पोजीशन का पहली तिमाही में सूरत को मिला हुआ था और दूसरी तिमाही में नवी मुंबई को मिला हुआ था। ये 10 लाख से ज्यादा जनसंख्या वाले शहर का रैंकिंग है। इसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है, लेकिन क्लियर रखना है, सारा चीज यहाँ पर आपको फैक्ट दिया हुआ है।
अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एक से दस लाख जनसंख्या वाले। अभी तक हमने जो बात किया था वो दस लाख से ज़्यादा जनसंख्या वाले शहर का था। अब एक लाख से दस लाख के जनसंख्या वाले में, जैसा कि हमने बताया कि पहला पोजीशन मिला हुआ है वो जमशेदपुर को मिला हुआ है और पहली और दोनों, दूसरी तिमाही दोनों के लिए। क्लियर है? जबकि आपका पहली तिमाही में नई दिल्ली नगर पालिका परिषद क्षेत्र दूसरे और खरनौर, जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है, तीसरे स्थान पर था। ये चीज को ध्यान रखिएगा, पहली और दूसरी तिमाही में जमशेदपुर को फर्स्ट ही पोजीशन मिला हुआ है, तो सेकेंड रैंकिंग किसे मिला हुआ है? तो सेकेंड रैंकिंग जो मिला हुआ है वो पहली तिमाही में नई दिल्ली को मिला हुआ था और खरनौर तीसरे स्थान पर था। ये पहली तिमाही का बात करता है, थर्ड पोजीशन में। जब दूसरी तिमाही का रैंकिंग जारी किया गया, दूसरी तिमाही का रैंकिंग, उसमें तो जमशेदपुर फर्स्ट पोजीशन पर ही है। सेकेंड पोजीशन किसे मिला? तो सेकेंड पोजीशन जो मिला हुआ है वो आपका चंद्रपुर, जो महाराष्ट्र का एक शहर है, उसे मिला हुआ है। और थर्ड पोजीशन जो मिला हुआ है खरनौर, जो कि मध्य प्रदेश का ही शहर है, उसे मिला हुआ है। क्लियर है? अब बात करते हैं कि दूसरी तिमाही में दिल्ली, जो कि पहली तिमाही में जो दिल्ली था वो सेकेंड पोजीशन पर था, लेकिन जब दूसरी तिमाही का रैंकिंग जारी किया गया उसमें दिल्ली छठे पोजीशन पर पहुंच गया। अब ये जो थर्ड रैंकिंग है या फिर फाइनल रैंकिंग हम लोग बोल सकते हैं, वो चार जनवरी से इसका सर्वेक्षण स्टार्ट होगा और जो फाइनल रिजल्ट होगा वो आपका मार्च के लास्ट तक आएगा। इसको ध्यान रखना है। यहाँ तक क्लियर है सबको? ये तो हमने जो मेजर सिटीज थे जो रैंकिंग जारी किया गया है, पहला, दूसरा, तीसरा, पहली तिमाही में और दूसरी तिमाही में, उन सारे चीज को हमने यहाँ पर डिस्कस किया। अब हम लोग अपने शहर झारखंड में आते हैं और हमारे शहर का क्या स्थिति है उस पर हम लोग गौर करते हैं। एग्जाम में ज़्यादा ये भी प्रश्न पूछे जाने के चांसेस हैं। सबसे पहले हम लोग 10 लाख से ही बात करते हैं। 10 लाख से जो अधिक जनसंख्या वाले शहर हैं उसमें सिर्फ दो ही हमारे हमारे झारखंड से दो दो शहर को शामिल किया गया है, धनबाद को और दूसरा आपका रांची को। तो आपको यहाँ पर दो रैंकिंग याद रखना है, पहली तिमाही के लिए और दूसरी तिमाही के लिए क्या रैंकिंग रहा है। जो रांची का रांची का जो रैंकिंग रहा है दूसरी तिमाही के लिए और पहली तिमाही के लिए भी, वो पैंतीसवां रैंकिंग था। दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में, टॉप फिफ्टी शहरों में राजधानी रांची की रैंकिंग दोनों ही तिमाही में पैंतीसवीं रैंकिंग रही है। क्लियर है? ये 2019 का बात किया जा रहा है, तो 2019 में आपका जो रांची का सर्वेक्षण का रैंक, स्वच्छता सर्वेक्षण का रैंकिंग था, उसमें छियालीसवें पोजीशन पर था।
क्लियर है इसमें? अब धनबाद का बात करते हैं पहली तिमाही और दूसरी तिमाही के लिए। झारखंड के दूसरे शहर धनबाद का रैंकिंग पहली तिमाही में और दूसरी तिमाही में पच्चीसवां स्थान पर है। मतलब कि अगर हम दूसरी तिमाही का अगर बात करें तो झारखंड के तरफ़ से जो सर्व, सर्वश्रेष्ठ पोजीशन पर है वो धनबाद है। दूसरी तिमाही में, दूसरी तिमाही में जो आपका झारखंड के तरफ़ से है पच्चीसवां रैंकिंग धनबाद को मिला हुआ है, जबकि आपका रांची को पैंतीसवां पोजीशन मिला हुआ है। और एक चीज ध्यान रखिएगा, पहली तिमाही में आपका जो धनबाद को रैंकिंग मिला हुआ था वो छत्तीसवां मिला हुआ था, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। जबकि आपका 2019 में जो रैंकिंग जारी किया गया था धनबाद को वो छप्पनवें पोजीशन पर था, लेकिन 2020 में ये बहुत ज़्यादा इसमें सुधार हुआ है और खासकर दूसरी तिमाही में बहुत ज़्यादा सुधार हुआ है, जिससे कि वो रांची से भी आगे निकल गया और 25वें स्थान पर अपना पोजीशन बनाया। ये जो रैंकिंग जारी किया जाता है इसमें टोटल बहुत सारे पैमाने को शामिल किया जाता है शहरी निकायों के लिए, खासकर चूंकि ये 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहर होते हैं तो इसमें बहुत सारे विभिन्न चरण होते हैं और उसमें 2000 टोटल अंक रखे जाते हैं और उन्हीं अंक में से प्रोवाइड किया जाता है उनके वर्क के बेसिस पर, स्वच्छता के बेसिस पर और अन्य मापदंड के आधार पर। अंतिम चरण का सर्वेक्षण 31 जनवरी 2020 के बीच होगा, मतलब यही 4 जनवरी से ये प्रारंभ हो रहा है और जो कि मार्च के अंत तक लिस्ट आ जाएगा। ये तो आपका 10 लाख से अधिक आबादी वाले झारखंड का जो पोजीशन रहा वो चीज़ के बारे में हमने डिस्कस किया, जिसमें कि टॉप 50 शहर में झारखंड से दो शहर हैं, एक धनबाद और एक रांची। एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि 10 लाख से आबादी वाले शहर में कौन से दो शहर हैं, एक धनबाद है और एक रांची है जो रैंकिंग में शामिल किया गया है। दूसरी तिमाही के लिए आपका जो रैंकिंग में जो पोजीशन मिला हुआ है वो आपका धनबाद को 25वां स्थान मिला हुआ है, जबकि आपका रांची को 35वां स्थान मिला हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं स्वच्छता रैंकिंग 2020, जिसमें कि आपका 1 से 10 लाख की जनसंख्या वाले में, जैसा कि हमने बताया 50 शहरों की श्रेणी में जमशेदपुर को पहला स्थान मिला हुआ है पूरे ऑल ओवर इंडिया में। ये सिर्फ हम झारखंड का बात नहीं कर रहे हैं, पूरे ऑल ओवर इंडिया में जमशेदपुर को पहला स्थान मिला हुआ है। इसमें भी कुल 50 शहर थे जिसमें कि जमशेदपुर को पहला स्थान मिला हुआ है। जमशेदपुर ने पहली और दूसरी तिमाही दोनों में पहला पोजीशन बरकरार रखा है। आप फाइनल लिस्ट में देखेंगे कि हमारा जो झारखंड का जमशेदपुर हो फाइनल लिस्ट में क्या स्थिति बनाएगा। इस श्रेणी के शहर में स्वच्छता के मामले में गिरिडीह का छियालीसवां स्थान है। अब टोटल 50 शहर थे, एक लाख से दस सॉरी एक लाख से दस लाख की आबादी वाले शहर में, जिसमें कि इसमें भी झारखंड से दो शहर हैं। पहला जमशेदपुर जो पहला पोजीशन पर है पूरे ऑल ओवर इंडिया में, और दूसरा गिरिडीह जो कि ऑल ओवर इंडिया में छियालीसवें स्थान पर है। उसी प्रकार दस लाख से अधिक आबादी वाले में भी दो शहर थे, जिसमें कि रांची को पैंतीसवें स्थान, ये थर्ड रैंकिंग का बात कर रहे हैं, सॉरी दूसरी तिमाही के लिए बात कर रहे हैं, और जो रांची सॉरी धनबाद को जो मिला हुआ था आपका पैंतीस सॉरी पच्चीसवां पोजीशन मिला हुआ था। अब यहाँ पर रैंकिंग हम इंडिविजुअली अलग अलग से दिए हुए हैं। दस जो झारखंड का सिर्फ यहाँ पर हम बात करेंगे, ओवरऑल हमने फर्स्ट सेकेंड थर्ड जो रैंकिंग था हमने पहले ही डिस्कस कर दिया है ओवरऑल और ओवर इंडिया का। सिर्फ हम लोग यहाँ पर झारखंड का स्थिति के अनुसार हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो पहला रैंकिंग जारी किया गया था दस लाख से अधिक आबादी वाले शहर, इसमें झारखंड से सिर्फ दो शहर थे। ये जो रैंकिंग दिए हुए हैं ये दूसरी तिमाही का है, इसको ध्यान रखिएगा, पहली तिमाही का नहीं है, पहली तिमाही का अलग है, दूसरी तिमाही हमने यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है, इसको देखिएगा। दूसरी तिमाही के लिए हम ये अलग से लिस्ट बनाए हुए हैं जिसको आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम में पूछा भी जाएगा, अगर सीजीएल एग्जाम बीच में होता है या फिर अन्य एग्जाम, तो आपको इसी से पूछा जाएगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। दस लाख से अधिक आबादी वाले में दो शहर थे, जिसमें सबसे बेस्ट रहा है धनबाद पच्चीसवें स्थान पर और रांची पैंतीसवें स्थान पर। एक लाख से अधिक आबादी वाले शहर में जमशेदपुर को पहला पोजीशन मिला हुआ है पूरे ऑल ओवर इंडिया में, गिरिडीह को छियालीसवां स्थान पर, इसमें भी झारखंड से दो शहर। एक चीज ध्यान रखिएगा, जमशेदपुर को आखिर पहला पोजीशन क्यों मिला, कि क्या इस खास बात था कि ऑल ओवर इंडिया में जमशेदपुर को ये पोजीशन मिला हुआ है, चूंकि वहां पर जो भी साफ सफाई किए जाते हैं या फिर सड़कों की मरम्मत या फिर जो भी चीज की जाती है वो टाटा कंपनी के द्वारा किया जाता है और आपको औद्योगिक एक शहर के रूप में जमशेदपुर को जाना जाता है और सारे कार्य वहाँ पर जो भी कंपनी होती है टाटा कंपनी उसके द्वारा ही किया जाता है साफ सफाई से संबंधित, इसीलिए ये रैंकिंग हासिल करने में वो पहला पोजीशन स्थान बरकरार रखा है। अब तो ये दो रैंकिंग हो गया आपका। अब इसके अलावा भी आपका रैंकिंग जारी किया गया था पचास हजार से एक लाख के आबादी वाले में, तो इसमें भी झारखंड से बहुत सारे शहर थे, जिसमें कि चक्रधरपुर को सातवां पोजीशन ऑल ओवर इंडिया में, लोहरदगा को आठवां पोजीशन, झुमरी तिलैया को बारहवां पोजीशन, फिर आपका साहेबगंज फिफ्टीन पोजीशन पर है, मधुपुर आपका twenty, Gumla twenty one, Medininagar twenty two और फुसरो आपका ट्वेंटी फिफ्थ पर है।
25 से पचास हजार आबादी वाले शहर का बात करें तो पाकुड़ को सत्रहवां पोजीशन मिला हुआ है, लातेहार को 20, जुगल सॉरी जुगसलाई को आपका इक्कीसवां पोजीशन, खूंटी को आपका सत्ताईसवां, गोड्डा अट्ठाईस, फिर आपका हुसैनाबाद चौंतीस पर है, चिरकुंडा आपका सैंतीस पर है, सिमडेगा अड़तीस पर है, मिहिजाब जो आपका है आपका इकतालीस है, गढ़वा आपका चौवालीस है, जामताड़ा सैंतालीस है और विश्रामपुर आपका उनचासवां पोजीशन पर है। तो ये सारे रैंकिंग थे, अलग से भी हमने बताया और ओवरऑल आपको हमने बताया है, जो कि आपको दोनों याद रखना है। भारत के लिए भी जो रैंकिंग था उसको भी फर्स्ट सेकंड थर्ड, और जो झारखंड का जितने भी शहर हैं उसका भी रैंकिंग हमने हर कैटेगरी में यहाँ पर डिस्कस किया है। तो आज के सेशन में बस इतना ही। इसमें प्रश्न जो पूछे जा सकते हैं उस पर भी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें आपको जो पोजीशन मिला हुआ है वो सारे चीज़ मेंशन रहेंगे। इसमें डायरेक्टली ये नहीं पूछा जाएगा कि स्वच्छता सर्वेक्षण रैंकिंग में फर्स्ट पोजीशन मिला हुआ है किसे है, उसमें शहर का आबादी देना पड़ेगा तभी उसका आप करेक्ट आंसर दे सकते हैं। तो अगर हम बात करें फर्स्ट पोजीशन, अगर पूछ दे कि झारखंड से किस शहर को पहला स्थान मिला हुआ है तो ओवरऑल जमशेदपुर को ही मिला हुआ है। जबकि आपका अगर 10 लाख से आबादी का अगर हम बा, ज़्यादा बात करें तो धनबाद को पच्चीसवां स्थान मिला था और रांची को पैंतीसवां स्थान। तो उस सारे के बेसिस पर भी पूछा जा सकता है। इसमें एक और प्रश्न जो टाटा कंपनी से हमने बताया कि जो मैनेज किया जाता है साफ सफाई का, वो टाटा कंपनी के द्वारा जमशेदपुर में किया जाता है, इसीलिए उसको सर्वश्रेष्ठ पोजीशन झारखंड में भी और ओवरऑल इंडिया में उसे मिला हुआ है। तो ये सारे प्रश्न उसमें पूछे जा सकते हैं आपके जेपीएससी में भी और जेएसएससी एग्जामिनेशन में भी। तो आज के सेशन में बस इतना ही। अब नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, करंट अफेयर्स के साथ। थैंक यू एवरीवन, और प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, जिससे कि और भी ज़्यादा यहाँ पर मेंबर जुड़ सके और उन्हें बेनिफिट मिल सके।